नमस्कार, आप देख रहे हैं nation News. मैं हूं आपके साथ खुशबू सांघवी। बिहार में कोरोना का जो रफ्तार है अब वो धीमा हो गया है। आपको बता दें, अगर पिछले कुछ दिनों की बात कर ले बिहार में तो जो कोरोना का आंकड़ा था वो लगातार 1500 2000 के आसपास देखी जा रही थी, लेकिन अब बिहार में जो कोरोना का रफ्तार है उसमें कमी देखी जा रही है। आपको बता दें कि आज स्वास्थ्य विभाग ने जो अपडेट जारी किया है उसके मुताबिक आज बिहार में टोटल जो कोरोना के केस हैं वो 577 पाए गए हैं, जिसमें अगर टॉप तीन जिलों की बात कर ले तो जिसमें पटना, पूर्णिया, गया। पटना में एक सौ छियासठ मरीज मिले हैं, तो वहीं अगर पूर्णिया की बात करें तो पूर्णिया में छियासठ मरीज पाए गए हैं और गया में इकतीस मरीज मिले हैं। तो ऐसे ही अब बताते हैं आपको बिहार के अन्य जिलों की, उसमें क्या कुछ स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो अपडेट जारी किया गया है उसमें क्या मरीज पाए गए हैं। अररिया में चौदह, अरवल में छः, औरंगाबाद में उनतीस, बांका में पाँच, बेगूसराय में एक, भागलपुर में पंद्रह, भोजपुर में नौ, बक्सर में चार, दरभंगा में पाँच, ईस्ट चंपारण में छः, गोपालगंज में पाँच, जमुई में एक, जहानाबाद में अट्ठारह, कैमूर में पाँच, कटिहार में चार, खगड़िया में तीन, किशनगंज में पच्चीस, लखीसराय में पंद्रह, मधेपुरा में छः, मधुबनी में सात, मुंगेर में तीन, मुजफ्फरपुर बीस, नालंदा में सोलह, नवादा में पाँच, रोहतास में चार, सहरसा में छः, समस्तीपुर में पंद्रह, सारण में ग्यारह, शेखपुरा में आठ, सीतामढ़ी में चार, सिवान में दस, सुपौल में ग्यारह, वैशाली में चौदह और वहीं वेस्ट चंपारण में चार मरीज पाए गए हैं। तो ये जो आंकड़ा था वो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किया गया था, जिसमें बिहार में जो टोटल आज मरीज मिले हैं वो 577 हैं। अगर वहीं हम बिहार में टोटल मरीज की बात कर ले तो दो लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ अट्ठारह मरीज मिले हैं। वहीं अगर एक्टिव केस की बात कर ले बिहार में अब तक आठ हज़ार एक सौ तिरपन है। वहीं आपको बता दें कि बिहार में रिकवरी रेट की जो आ, संख्या है वो भी तेज़ी से बढ़ रही है। बिहार में जो रिकवरी रेट है वो छियानवे दशमलव चार प्रतिशत है, जो कि किसी अन्य राज्य से सबसे ज़्यादा है। बिहार रिकवरी मामले में भी सबसे आगे चल रहा है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए nation News के साथ। नमस्कार।